पूरे देश में बिजली का संकट गहराया हुआ है कोईले की कमी की वज़े से बिजली की जो इस्थिरता है वो लगतार घरती जा रही है बिजली की कटोती बढ़ती जा रही है और उत्तर प्रदेश भी इससे अच्छूता नहीं है हमारे बीच इस समय भोगता परिशत के घर पाऊके मिलाकर तो दोनों मिला पाऊर चलते है आज की बणके माईने में दो सो आट पर शेया है उसका मतलब की इतना ज़्यादा है और वहां पे भी कुछ ऐसी भी बाते आई जो आश्ट इंडोनेसिया में कुछ वहां ब्लेक मार्केटिंग भी होने लेगी तो सब मिला कर ऐसा हुआ कि कोल जो फारेन कोल आना चाहिए था उसमें किल्लत आ गई इसके बाद जो हमारे इसके अधार पर इनके जो ग्रीट पर इतनी एनर्जी आजाएगी उसके अधार पर कॉल इंडिया को ऐसा लगा कि साथ बहुत बड़ा भाग ग्रीट पर आने वाला है तो उन्होंने कोल में जो उनकी खदाने थी उसके हिसाब से उन्होंने उपयोग करने के लिए उत्पातन पर गया उसकी वज़ा से जो भी राज है चाहिए वह आप देग रहा पर बात कर दो और दो गंटे हुए और आज की इस्तिती में थोड़ा दो सुदा रहा है और यह देखना है कि आने वाले समय में किस प्रकार से इस पर यह लोग कर पाते हैं लगातार संकट बन रहा थे कोईले की आप उर्थी को लेकर कि आप चुकी बता ही रहें । बिकल्प हो सकते हैं क्योंकि आगे भी संकट रहेगा लेकि पावर एक्षेंज पर जो बिजली उपलब्द है उसका उपियोगम करें लेकिन सबसे बड़ा संकट यह है कि वहां भी मुनापा खोरी सुरू हो गया अब सवाल यह होता है कि पाँच रुपया लागत की बिजली को 21 रुपया में अगर मुनापा खोरी हो रही है पावर एक्षेंज बेच रहा है तो कल उस पर हमने मांग की थी कि केंदर की मोधी सरकार को इस पर एक सीलिंग लगाना चीए इस पर पर प्रतिबंद लगाना है कि नहीं भई एक सीलिंग है इससे ज्यादा आप पावर एक्षेंज पर महंगी बिजली नहीं बेच पाएंगे अगर आपको लगता कहीं आपका नुकसान हो रहा तो सरकार के पास आई सरकार सबसिटी देगी वह यहाल यहां भी होना चीए तुरंद केंदर की मोधी सरका करना चाहिए तो जो पावर एक्षेंज पर महेंगी बिजली पीच रही है मुनाफ़ा खोरी हो रही उस पर प्रतिमन लगेगा और जब हम वहां सस्ती बिजली खरीद लेंगे तो राज्ज में जो कठाउती हो रही उसको हम बचेंगे इसी भी पिर हमने उर्जिया मंतरी से बात की कि इस्तिती क्या है उन्हें का निसी तोर पर कोईला डिपार्डमेंट से हमारी बात हो गई और आने वाले समय में बहुत जल्दी जो हमारे उत्पादन गिरी हैं जो चल रहे जहां पर दो तीन दिन चार दिन का कोईला उपलब्द है वहां पर भी उचीत मात्रा में कोईला उपलब्द हो जाएगा और आने वाले समय में संकर से निजात पा जाएंगे लेकिन जो परिस्तितिया दिख रहे हैं अभी थोड़ा हमको लगता है कि यह पूरा महीने के लाश्ट तक देखना पड़ेगा क्योंकि इसी बीच आप देखेंगे कि आज जो कोल हमारा क में कोल ख़डानों के जो हमारे चेर मैं हैं South queen के लिजुट। पर इसी बीच प्रकास भाय वली ले यह तो還 सब्सक्राइब करना होगा अन्यता कि इस्तित में कटाउती और बढ़ेगी और तेवार के समय में हमारे प्रदेश के उभुगताओं को एक बड़ा संकट जेल ना पड़ सकता है जो आप महेंगी बिजली की बात कर रहे हैं इसके क्या आपको लगता है कि जो तमाम तरीके से महेंगाई बढ़ रही है उसका ये एक पार्ट है या कंपणियों की सिर्फ मनमानी नहीं पावर एक्चेंज पर जो है बड़े बड़े निजी घरानों की बिजली आती है वह पैसा नहीं करेगा ऐसा नहीं होना चाहिए कि बिजली आवस्यक सेवाओं का अंगे आवस्यक सेवाओं का आप मुनाफ़ा खोरी नहीं कर सकते मैं एक उतारण देना चाहूँगा कि आपको याद होगा कि जब गाओं में पहले कोटे की जो हम चीनी ले जाते साधी भी आख लिए तो कोटे की चीनी अगर हमको सस्ती दर पर एलाट होती थी तो अगर उस चीनी का बढ़ जाता था तो उसे हमें नियमा अनुसार वापस क कर रहें तो जब आपको बर्तमान में इस प्रकार की इस्तिति आ गई है तो ऐसी स्तिति में सरकार को हज तक छेप करके परदेश की जनता को कटवती मुक्त बिजली देने के लिए सस्ती बिजली का उपाय डूटना चीए जो सरकार नहीं कर रही है इसका मतलब जो निजी घ सरकार को कई मामलों में देखना पड़ेगा तब आने वाले समय में बिजली संकट के सही जो कारण है उस पर पहुंच पाएंगे अन्यता किस्तित में इसी प्रकार से परदेश की जनता देश की जनता भुगत्ती रहेगी और बड़े बड़े जो निजी घराने मुनाफा कोरी करते रहेंगे अप्रदेश जब अंधेरे के संकट में जाने की तरफ दिख रहा है ऐसे में कर्मचारियों का प्रदर्सन चल ला है उसमें दो धड़े है एक धड़ा जो है अंदोलन कर रहा है वो अभियनता पाउर आफ इस रेशूसियसन से जुड़े हुए है उनका हमेजा मत रहा है कि कोई ऐसा काम मत करिये जिससे उभोकताओं को कोई दिक्कत हूँ क्योंकि उनका मानना है कि उभोकता है तो विभाग है विभाग है तो हम है तो निश्ची तोर पर उभोकताओं की सुविधा को देखते हुए आज की डेट में जब करोना काल के बाद तुरंद लोग अपनी रोजी रोटी से लोटे पर जा रहे हैं इस भीषम परिस्थिती में उनसे मैं अपील करना चाहता हूं कि बरतमान में आपको जो भी मांगे है जो भी बाते हैं उसको आप रख लीजेगा लेकिन संकट की दोर में आप काम पर लोटकर प्रदेश की जनता को आज की डेट में उनकी सेवा करें अन्यत करना बीभाग होगा इसी प्रकार की कारवाई करोगे तो निश्ची तोर पर किसान और भोगता आपके साथ क्यों खड़ा होगा तो इस प्रकार की बाते जो है इसको सब को समझना चाहिए विजली आवसक सेवाओं का अंग है आपदा में आउसर तलासने का परियास नहीं क करना चाहिए यह जो आपने घंटा ज्यादा काम करने का निड़े लिया है यह सरकार की तरफ से की गई कोई अपील है और दूसरा धड़ा क्यों इस बात को नहीं समझ रहा है कि सरकार हर बात की अपील करने नहीं आएगी हमारे जो अभियंता हैं उन्होंने देखा कि कुछ अभियंता जो आंदोलन रत हैं उनकी वज़ा से हमारे प्रदेश की जनता को दिक्कते आएगी तो उन्होंने स्वयम अपनी बैठक करके पावर आफिसर एसोसियेशन में बैठक करके निड़े लिया कि आज की डेट में संकट का दोर है संकट की दोर में हमको आपको सबको एड़ी ठोकर प्रदेश की जनता को एक अच्छी विजली उपलब्द कराना है और उनके द्वारा जो मानक के तहट विजली चाहिए वह हमें उनके घर तक उपलब्द कराना है इस दिसा में पावर आफिसर उसोसियेशन में स्वयेंगे हैं नेड़े लिया कि हमारे भोगत द्वाब्द के लिए हमने अपना संभेलन किया था तो उसको पता चलना चाहिए हम परदेश की जनता को अच्छी विजली उपलम्त कराने में अपना योगदान दे रहे हैं हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्य बाद तो यह थे भोगता परिशत के अध्यक्ष देश कुमार वर्मा जी जिनका भी कहना है कि बिजली का संकट लगातार बना हुआ है कोईले की आपूर्ती नहीं हो पा रही है साथ ही उन्होंने बिजली के अधिकारियों और ले आएं सहोगी बावुलार के साथ सुसील कुमार डेली इंसाइडर लकनवुद